Top ten smartphone companies India की, ये last पोजीशन किसकी है, फर्स्ट पोजीशन किसकी है, ये सब कुछ बात करने वाले हैं। और बिना किसी देरी के वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और सबसे जरूरी बात, आप लोगों की रैंकिंग क्या है वीडियो में नीचे कमेंट में बताओ। पूरा वीडियो देखने से पहले सब कुछ देखते हैं कि एग्जैक्टली आप लोगों की रैंकिंग क्या है और एग्जैक्टली में कौन सी कंपनी किस पोजीशन पर है। लेकिन शुरुआत में फर्स्ट कंपनी से नहीं last कंपनी से करने वाले कि सबसे नीचे यहाँ पे किसकी पोजीशन है। अब देखा तो शायद आप में से कुछ लोग यहाँ पे गैस भी कर सकते हैं, और वो है यहाँ पे Nokia. Nokia अभी इस समय इंडिया में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। बेसिकली उसके फोन्स काफी ज्यादा महंगे आ रहे हैं और लग रहा था एच एम डी ग्लोबल के साथ दोबारा से ये लोग कम बैक करते तो कुछ अच्छी चीजें यहाँ देखने को मिलती, लेकिन अभी आपको यहाँ पे ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा और Nokia की परफॉर्मेंस काफी खराब है और ऐसे फोन्स भी नहीं निकाल रहे जिसे हम यहाँ पे रिकमेंड कर सकें या फिर वो मार्केट में बेच सके या फिर लोग भी एक्साइटेड हो कि हाँ भाई कुछ नया यूनिक आया Nokia की तरफ से, चलो Nokia ट्राई करते हैं। वो बात Nokia में अब रह नहीं गई है। लेकिन इसके बाद एक जो कंपनी है जहां पे और उम्मीदें थी लेकिन वो उतना अच्छा नहीं कर पा रहा है, यहां पे मैं बात करना चाहूंगा micromax की। देखो 2020 में micromax ने काफी अच्छा कमबैक किया था, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था कि micromax ने कमबैक किया लेकिन दोबारा से वो इतना अच्छा क्यों नहीं कर पा रहा, उनका एक दूसरा डाउनफॉल चल रहा है। वीडियो का लिंक दे रहा हूं आई बटन में, जाके चेक कर लेना, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो है कि अनदर डाउनफॉल क्या चल रहा है, क्योंकि micromax से उम्मीदें काफी हैं, वो फोन्स भी यहाँ पे कुछ निकाल देते लेकिन प्रॉब्लम्स उनके साथ काफी सारे जो उन्हें अभी फिक्स करना जरूरी है। चाहे हम बात करें सॉफ्टवेयर अपडेट की, आफ्टर सेल सपोर्ट की, क्वालिटी कंट्रोल की, या फिर अच्छे फोन्स लगातार मार्केट में निकालना, क्योंकि काफी सारे वादे micromax ने कि वो अपना फाइव जी फोन लाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन वो वादे एक साल से ज्यादा हो गए अभी तक पूरे नहीं हुए। मेरे को लगता है कि micromax अगर कुछ अच्छा काम करे, थोड़े वादों पर कायम रहे और कुछ अच्छी चीजें यहाँ पे मार्केट के अंदर लेके आए, बहुत अच्छा यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट micromax के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड और लोग भी तैयार है micromax का फोन यहाँ पे यूज करने के लिए। खैर देखते हैं micromax वाला कमबैक हो पाता है कि नहीं, लेकिन कुछ बजट फोन के साथ यहाँ पे उन्होंने अपनी पोजीशन बनाई है। लेकिन एक ऐसी कंपनी है यहाँ पे जिसने पिछले एक साल के अंदर सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट किया और अपनी पोजीशन लगातार इंप्रूव करते हुए जा रहे हैं, और वो है Motorola. Motorola के साथ खास बात है कि पिछले एक साल में उन्होंने कमाल के फोन्स निकाले, सभी फोन्स काफी सही थे, प्राइसिंग सही थी, android के एक्सपीरियंस से लोग सही दे रहे हैं और फ्लिपकार्ट पे अच्छे भी प्राइसेस पे बिक भी रहे हैं। इवन बीस से तीस हजार की रेंज में भी Motorola अपने फोन्स को यहाँ पे बेच ले रहा है और काफी सारे फोन्स उसके आने वाले समय में ही देखने को मिलेंगे। Motorola का कमबैक की कहानी क्या है यहाँ पे मैं बता चुका हूँ, आई बटन में एक और वीडियो दे रहा हूँ, जाके चेक करना, काफी मजेदार है। लेकिन Motorola की पोजीशन यहाँ पे रहती है। लेकिन इसके बाद यहाँ पे एक ग्रुप ऑफ कंपनीज है जिसने अपनी पोजीशन अलग तरीके से बना रखी है, और वो है ट्रांसआयन होल्डिंग। अब ट्रांसआयन होल्डिंग के अंदर तीन कंपनीज आती है, जिसमें से एक कंपनी यहाँ पे पोजीशन बना रखी है Itel ने। Itel के स्मार्टफोन्स एंट्री लेवल थोड़े बहुत होते हैं, मैंने खुद ने उसका एक फोन यहाँ पर रिव्यू किया था क्योंकि वो मार्केट में मिलने वाला सबसे सस्ता android फोन था जो सिर्फ साढ़े तीन हजार रुपए का आता था।
वो फ़ोन ऐसा है कि किसी को अगर तीन साढ़े तीन हज़ार में फ़ोन चाहिए तो ले सकता है। एक इस टाइप का एक फ़ोन आया था मार्केट में, लेकिन मेजरली जो Itel होती है वो यहाँ पे फ़ोन्स बना आपके फीचर फ़ोन मार्केट के लिए। फीचर फ़ोन मार्केट इंडिया में यस अभी भी एग्जिस्ट करता है, छोटा होता हुआ जा रहा है, लेकिन कम मार्केट ऐसा है कि आज भी काफ़ी सारे लोग ऐसे जो एक फीचर फ़ोन लेना पसंद करते हैं, या फिर कुछ लोग यहाँ पे ऐसे भी है जहाँ पे चाहते हैं कि एक सेकेंडरी फ़ोन है, कि Smartphone नहीं हो, बस एक सेकेंडरी फ़ोन है, उससे कॉल वगैरह लग जाए और बैटरी उसकी लंबी चले। ऐसे मार्केट को Itel ने पकड़ा वहाँ पे चल रही है। इसके साथ यहाँ पे Tecno का नाम है। अब Tecno के फ़ोन यहाँ पे आपको कैसे भी लगे, लेकिन बात यहाँ पे कि Tecno टीयर थ्री सिटीज़ में बहुत पॉपुलर है। वहाँ पे ऑफलाइन जो डीलर्स वगैरह रहते हैं वहाँ पे लाइन्स आपको Tecno के फ़ोन सजाते हुए देखने को मिलते हैं। और Tecno का प्राइस ब्रैकेट दस हज़ार रुपये के आसपास का ही है, और दस हज़ार रुपये में ज़्यादा रैम देना, सेल्फी कैमरा अच्छा देना, मेगापिक्सल ज़्यादा देना, बड़ी बैटरी देना, फ्री ऑफर्स वगैरह देना, TWS फ्री में देना, इस टाइप की अलग अलग चीज़ों से Tecno ने एक अलग ही मार्केट को पकड़ा हुआ है। ये बहुत ही यूनिक चीज़ है। और ऐसी बात करें ट्रांजियंट होल्डिंग में इनका जो सबसे बड़ा भाई है Infinix, उसने यहाँ पे सबसे अच्छा काम किया है, क्योंकि Infinix ने देखा है तो अभी इस समय दस हज़ार के सेगमेंट में उसने ऐसे फोन की लाइन यहाँ पे क्रिएट कर दी जो कि ऑनलाइन बेचे जाते हैं, साथ साथ ऑफलाइन में भी यहाँ पे अवेलेबल करवा रहे हैं। इसके साथ ही यहाँ पे उनके अंदर अच्छी स्पेसिफिकेशन देखने को मिल रही है और साथ ही साथ प्रमोशन भी लोग दबा के कर रहे हैं। एम टी वी रोडीज को यहाँ पे लोग स्पॉन्सरशिप तक दे रहे हैं। अब बात यहाँ पे है कि कुल मिला के लोग सही फ़ोन बना रहे हैं इस समय, और इनके फ़ोन कभी कभी तो ऐसे आ जाते हैं कि हम लोग सोचते हैं कि हम शायद Xiaomi या Realme का फ़ोन यहाँ रिकमेंड क्यों करें, क्योंकि कई बार लिटरली आपको बेटर स्पेसिफिकेशन यहाँ देखने को मिल रही है। हालांकि सिर्फ एक चीज़ है जहाँ पे इन्हें काम करने की जरूरत है, वो है सॉफ्टवेयर। अगर इस सॉफ्टवेयर को थोड़ा और लाइट वेट करे, थोड़ा स्टॉक android जैसा ले, बराबर अपडेट प्रोवाइड करे, बहुत अच्छा खेल सकती है यहाँ पे Infinix. लिटरली देखते आने वाला फ्यूचर में क्या रहता है। और इस हिसाब से ये सिक्स पोजीशन तक आते आते हम लोग यहाँ पे खत्म हो गए हैं। लेकिन एग्जैक्टली बात आती है अब top 5 कंपनीज का क्या, और फिफ्थ पे आती है हमारी OPPO। और OPPO में सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ बता सकता हूँ, यहाँ OPPO अकेली कंपनी नहीं है, यहाँ पे OPPO के साथ आपको देखने को मिलती है OnePlus। जब से OnePlus का मर्जर हुआ है, क्योंकि पिछले साल से OPPO की कहानी इतनी खास नहीं थी। OPPO के फोन्स यहाँ पे आते थे, लेकिन जहाँ पे लोग ऑफलाइन में टारगेट करते थे वहाँ पे उनकी लूज हुई है प्रेजेंस। जैसे OPPO के जो ऑफिशियल स्टोर से वो वहाँ बंद हुए, काफ़ी सारी दिक्कतों का उन्हें सामना करना पड़ा। इसके साथ ही बात करें तो OPPO अपने लगातार फ्लैगशिप फोन्स लाके यहाँ पे फ्लॉप रहा। OPPO के यहाँ पे फ्लैगशिप फोन्स नहीं चले इंडिया में, और यही एक रीजन था कि यहाँ पे लोग OnePlus के साथ मर्ज कर गए, ताकि OnePlus के दम पे ये लोग अपने महंगे फोन्स को यहाँ पे निकाल सके, उनको बेच सके, और जब अफोर्डेबल फोन, सस्ते फोन आते हैं वहाँ OPPO निकालेगा और ऑफलाइन में OPPO यहाँ पे इसका यूज करेगा। कुल मिला के बात यह कि OnePlus का सहारा लेके OPPO यहाँ पे आगे बढ़ना चाहता है, और फिफ्थ पोजीशन OnePlus OPPO ने मिलकर यहाँ पे कायम कर रखी है। लेकिन अभी अभी इनका ताज़ा ताज़ा मर्जर हुआ है और OnePlus के अंदर ये सस्ते फोन भी निकाल रहे हैं, और इनकी प्लानिंग ऐसे कि ऑनलाइन में सस्ते फोन निकाल के और भी काफ़ी सारी चीज़ें करके OnePlus और OPPO दोनों मिलकर फिफ्थ पोजीशन से ऊपर खिसकना चाहते हैं और फोर्थ, थर्ड, सेकंड पोजीशन यहाँ पे अचीव करना चाहते हैं।
देखते हैं यहाँ पे पोजीशन अचीव कर पाते कि नहीं कर पाते, लेकिन फिलहाल के तौर पे OPPO यहाँ पे फिफ्थ पोजीशन है। फोर्थ पोजीशन होती है यहाँ पे vivo की। vivo मैंने आपको बताया ऑफलाइन के अंदर चलता है, लेकिन vivo के साथ बातें कभी कभी कंपनी कुछ खास फोन निकाल देते हैं जो कि मार्केट में अब बहुत ज़्यादा सक्सेस हो जाते हैं। एग्जाम्पल बात करें vivo का टी वन फाइव जी की मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा है, फ्लिपकार्ट पर भी बिका है, ऑफलाइन दुकानों में भी बहुत बिक रहा है टी वन फाइव जी। इसके साथ ही बात करें तो vivo की वी सीरीज यहाँ पॉपुलर होती है, लेकिन जो इनकी सबसे ज़्यादा सीरीज बेची जाती है वो बेची जाती है वाई सीरीज। लेकिन इसके साथ ही vivo एक ऐसी कंपनी है जिसने अपने आप को एक प्रीमियम ब्रांड के रूप में स्टैब्लिश किया है और वो अपने महंगे फोन्स को भी निकाल सकती है जो उसकी एक्स सीरीज में आते हैं। और सरप्राइजिंग बात है कि vivo के स्टोर से एक्स सीरीज के फोन यहाँ बेच लिए जाते हैं और फ्लिपकार्ट पर भी ऐसे ही कुछ खेल हो रहा है, ऑफर वगैरह लगा के फ्लिपकार्ट पर भी vivo अपने कुछ फोन्स को यहाँ बेच ले रहा है। इसी तरीके से vivo अपनी फोर्थ पोजीशन पर है। लेकिन बात है जो vivo है वो ऑब्वियसली ऑफलाइन सेंट्रिक है अभी बहुत ज्यादा, ऑनलाइन के लिए, इसलिए वो आईकू लेके आया। और आईकू की यहाँ पे कहानी सिंपल सी ये कि जो आईकू कंपनी है वो यहाँ पे ऑनलाइन फोकस कर रही है, प्रोसेसर पे फोकस कर रही है, गेमर्स पे फोकस कर रही है, दैट्स इट. उसी के लिए वो यहाँ पे फोन्स निकाल रहे हैं और हर कैटेगरी में उम्मीद कर रहे हैं कि आईकू का एक सहारा लेके ऑनलाइन में अपनी प्रेजेंस आगे बढ़ाए और Realme Xiaomi को यहाँ पे टक्कर दे। बिल्कुल। और इसके बाद थर्ड पोजीशन है ऑब्वियसली Realme की। Realme की बेस्ट सेलिंग फोन्स कौन से पता है? नार्जो और उसकी C series. C series, Narzo series online offline में बहुत ज्यादा बेचे जा रहे हैं। इसके बाद उसकी नंबर सीरीज आती है और फाइव जी में भी काफी सारे फोन्स यहाँ पे जो है वो Realme बेच रहा है, क्योंकि Realme ने अपना बहुत बड़ा एक लाइनअप होता है वो ऑलरेडी फाइव जी वो कर चुकी है। इसके साथ ही बात है कि बीस हजार के नीचे तो Realme बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है, उसी के दम पे वो नंबर थ्री पर है। लेकिन Realme के साथ प्रॉब्लम ये कि बीस हजार के ऊपर से फोन बेचना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। पिछले साल ये सब चेंज करने के लिए जी टी मास्टर लेके आए थे, डिस्काउंट वगैरह लगा के जी टी मास्टर का बहुत बिका। Realme 9 Pro Plus भी ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन लग रहा है कि कभी डिस्काउंट आएगा तो Pro Plus भी अच्छा बिकेगा। उसके बाद इनके साथ प्रॉब्लम ये कि क्या ये लोग तीस हजार के ऊपर के सेगमेंट को क्रैक कर पाएंगे, क्योंकि इस साल वो ऑलरेडी जी टी टू प्रो ला चुके हैं, जो अभी देखा जाए तो उनके हिसाब से थोड़ा सक्सेसफुल प्रोडक्ट है, क्योंकि जितनी उन्होंने उम्मीद थी उन्होंने उससे ज्यादा उसे बेच लिया। और इसी ट्रेंड को कंटिन्यू करते करते अब वो जी टी नियो थ्री लाएंगे, Realme का जी टी टू लाएंगे और पूरा प्लान कर रहे हैं कि जी टी सीरीज के दम पे क्या वो अपने महंगे फोन्स के सर्वाइव करवा सकते हैं, क्या महंगे फोन बेच सकते हैं। क्योंकि अभी इस समय प्रॉब्लम ये है कि तीस हजार रुपए के ऊपर आप खर्च कर रहे हो तो Realme का फोन यहाँ पर लोग कम रिकमेंड करते हैं, Realme को उस सेगमेंट के अंदर घुसना है। और ऐसी बारी आती है यहाँ पे सेकंड बड़ी कंपनी, वो है Samsung. और आज भी देखा तो Samsung अपने सिर्फ और सिर्फ ब्रांड वैल्यू के दम पे बिक रहा है, क्योंकि Samsung की कहानी यहाँ पर ये है कि जो Samsung रहता है वो अपने डब्बे से चार्जर हटा रहा है, लेकिन तब भी लोगों से क्रिटिसिज्म नहीं मिल रहा, वो अभी भी अपने फोन बेच रहा है, अब भी उसके फोन बेच रहे हैं। और ये ताकत सिर्फ Samsung रखता है। Samsung देखा तो कुछ चीज़ें काफ़ी सही करता है, सॉफ्टवेयर अपडेट में काम करता है, कई बार हार्डवेयर में काम करता है, कुछ ऐसे फीचर्स को लेकर आता है जो यहाँ पे लोगों को पसंद आते हैं। इसके साथ ही एफ सीरीज़ को फ्लिपकार्ट पर रखा है, एम सीरीज़ को अमेजन पर रखा है, ऑफलाइन के लिए ए सीरीज़ को लेकर आया और वो यहाँ पे बिक रही है। यहाँ तक कि उनका एस ट्वेंटी वन एफ ई और एस ट्वेंटी टू जैसे फोन्स भी वो बेच ले रहा है। और Samsung ने इसी चक्कर के अंदर अपनी एक अलग पोजीशन यहाँ पे डेवलप कर रखी है।
यस, अब देखा जाए तो यहाँ पे Samsung आपको देखने को मिलता है और बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है, लेकिन Premium से ज़्यादा जो एम सीरीज ए सीरीज होती है ना, वो उसका जो ब्रेड एंड बटर है वो है, यानी कि सबसे ज़्यादा फ़ोन वो एम सीरीज और ए सीरीज के बेच रहा है और अभी भी इसलिए सेकंड पोजीशन होल्ड कर रखी है। और आप लोग को लग रहा है कि यहाँ पे Premium मार्केट में Samsung की जगह नहीं तो जगह किसने ली है? वेल, वो जगह Apple ने ली है। और Apple यहाँ पे नंबर वन कंपनी नहीं है, Apple का यहाँ सिर्फ ऑनरेबल मेंशन इसलिए क्योंकि इसका मार्केट शेयर इंडियन मार्केट में एक दो परसेंट का ही रहता है। लेकिन Apple की खास बात यह कि उस एक दो परसेंट के दम पे जितने नंबर वो फोन्स बेचता है कि लाख रुपए का फोन किसी को खरीदना है तो Apple का फोन खरीदेगा, उससे एवरेज सेलिंग प्राइस इनका बढ़ गया। और इंडिया में वो अपने नए फोन पुराने फोन्स को बेच बेच के बहुत ही ज़्यादा पैसा बना रहा है और Apple के लिए सच में एक काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल स्टेज में है। इसलिए एक दो परसेंट का भले उनके पास मार्केट शेयर है, लेकिन हाँ वो यहाँ पे बेचा जा रहा है और इसलिए यहाँ पे सिर्फ ऑनरेबल मेंशन मैंने Apple का लिया है। खैर Apple की कहानी हो जाती है, लेकिन अब बात करते हैं नंबर वन कंपनी कौन सी है। वेल, लगातार 2017 से नंबर वन कंपनी Xiaomi बन के आ रखी है और Xiaomi के साथ बात यह कि लगातार एक के बाद एक वो फोन्स निकाल रहे हैं और उनके फोन से मार्केट में हिट हो रहा है। बात यह तो दस हज़ार के ऊपर के सेगमेंट में मेजोरिटी फोन्स निकाल रहे हैं, उनके फोन्स बिक रहे हैं। Redmi Note सीरीज सबसे ज्यादा उनकी सक्सेसफुल है, वो बिक रही है। और इसके ऊपर जो Xiaomi लाइनअप में फोन निकाला है, जैसे कि बात करें Xiaomi 11i, 11i Hypercharge, 11T Pro, कुछ लोगों ने इन फोन्स को भी लेना यहाँ पसंद किया। और देख के ऐसा लगता है कि यहाँ पे पहले सस्ते बजट में लोग थे, फिर ऊपर के बजट में खिसक रहे हैं, लेकिन ओवरऑल जो वॉल्यूम ये लोग बना रहे हैं इंडिया के अंदर, जितने अमाउंट ऑफ फोन्स यहाँ पे लोग शिप कर रहे हैं, वो सबसे ज्यादा कमाल की बात है। और खास बात यहाँ पे Xiaomi के साथ ये है कि Xiaomi ने शुरुआत से अपने फोन्स को इस तरीके से डिजाइन किया कि लोग उसके ऊपर आकर्षित हो, लोग उसके फोन खरीदे और आगे चल के रिकमेंड करें। और ये चीज यहाँ पे Xiaomi का तैयार है। इवन बात करें तो इंडिया में 24% फोन जो इस समय बेचे जा रहे हैं, यानी कि ऑलमोस्ट हर चार में से एक फोन यहाँ लगभग Xiaomi का होता है, जो उसमें Redmi ब्रांडिंग के अंदर आता है, कोई Xiaomi ब्रांडिंग के अंदर आता है, कोई यहाँ पे इसका Poco के अंदर आता है। लेकिन हाँ, इस तरीके से जो खेल है यहाँ पे चल रहा है और अलग अलग काफी सारे फोन्स निकाल रहे हैं, बहुत सारे लॉन्चेस करते हैं। देखते हैं फ्यूचर में क्या रहती है Xiaomi कहानी, क्या Realme Samsung इसके आगे निकल पाते हैं, इसके पीछे रहते हैं। लेकिन अभी भी जो Xiaomi वो काफी बड़ा बन के बैठा हुआ है यहाँ पे। तो दोस्तों ये सारी कहानी होती है यहाँ पे इंडिया के top Smartphone Brands की, यानी कि इंडिया के अंदर जो यहाँ पे जो कंपनीज है जो यहाँ पे सबसे अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और उनकी पोजीशन क्या मार्केट के अंदर, वो मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। काफी सारी कंपनीज दूसरी भी है जिसके बारे में हम बात कर सकते थे, लेकिन मार्केट शेयर इनका बहुत कम है और अभी भी ऐसा लग रहा है कि इनको यहाँ पे थोड़ा और कम करने की जरूरत है और अपने आप को एक बेटर पोजीशन यहाँ बना सकते हैं। उम्मीद करते हैं फ्यूचर में Motorola, Micromax हमें top 5 की लिस्ट के अंदर देखने को मिले। यहाँ पे OPPO, OnePlus का मर्जर इनके साथ कुछ काम है और इनकी रैंक ऊपर खिसके, देखने वाली काफी अच्छी बात होगी। और ये भी देखना है मेरे को कि क्या फ्यूचर में जो Xiaomi अभी तक नंबर वन बना है, क्या वो आगे पीछे यहाँ पे खिसकता है या फिर नंबर वन की पोजीशन यहाँ पे मेंटेन करके रखता है, ये भी देखते हैं आने वाले फ्यूचर के अंदर। बाय द वे, वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हाँ, आपकी फेवरेट कंपनी में से कौन सी है ये बात नीचे कमेंट में बता सकते हो आप लोग। थैंक यू वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.